पुलिस वालों के भी अलग ही फसाने हैं, पुलिस वालों के भी अलग ही फसाने हैं, यहाँ तीर भी चलाने हैं और परिंदे भी बचाने हैं। जय हिंद साथियों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने favourite education channel study exam academy पर। नए हो तो चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कर देना ताकि इसी प्रकार की रेगुलर क्लासेस आप सभी को मिलती रहें। चलिए प्रश्न की शुरुआत करते हैं। पहला प्रश्न, भारतीय प्रतीक पर उत्कीर्ण सत्यमेव जयते लिया गया है किससे? ए ऋग्वेद से, बी मत्स्य पुराण से, सी भगवद गीता से, डी मुंडकोपनिषद से। देखते हैं इसका सही उत्तर कौन दे पाता है। ये मैंने कल भी कराया था। तो इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा? डी मुंडकोपनिषद से। ठीक है, और यहाँ पे मुंडक का अर्थ क्या हो जाएगा? मस्तिष्क से अत्यधिक शक्ति प्रदान करना। ठीक है, मस्तिष्क से अत्यधिक शक्ति प्रदान करना। और ये किस मंत्र भाग के अंतर्गत आता है? तो ये अथर्ववेद मंत्र भाग के अंतर्गत आता है। कौन से मंत्र भाग के अंदर? अथर्ववेद मंत्र भाग के अंदर। चलिए अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। दूसरा प्रश्न, आरंभिक वैदिक काल में वर्ण व्यवस्था आधारित थी किस पर? ए शिक्षा पर, बी जन्म पर, सी व्यवसाय पर, डी प्रतिभा पर। तो इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा? सी व्यवसाय पर। चलिए अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। तीसरा प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन सा अन्न मनुष्य द्वारा सबसे पहले प्रयोग होने वालों में से था? ए राई, बी गेहूं, सी जौ, डी जई। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा सी जौ। ठीक है, चलिए अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। निम्नलिखित में से ऋग्वैदिक काल के कौन के दौरान किसकी जानकारी नहीं थी? ए संयुक्त परिवार पर प्रणाली, बी कृषि, सी वर्ण व्यवस्था, डी विवाह प्रथा। तो इसका सही उत्तर क्या होगा? देखते हैं कौन बच्चा इसका सही जवाब दे पाता है। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा सी वर्ण व्यवस्था। और मुझे ये बताइए कि ऋग्वेद को कौन सा ग्रंथ माना जाता है? ये बताइए कमेंट बॉक्स में जल्दी से मुझे कमेंट करके बताइए कि ऋग्वेद को कौन सा ग्रंथ माना जाता है। तो ये कौन सा ग्रंथ है? प्राचीनतम ग्रंथ। कौन सा ग्रंथ? प्राचीनतम ग्रंथ कौन सा है हमारा? ऋग्वेद। अगर क्वेश्चन में आ जाए कि हमारा प्राचीनतम वक्त प्राचीनतम ग्रंथ कौन सा है तो आंसर हो जाएगा ऋग्वेद। चलिए अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं।
जुरैसिक काल, कौन सा काल? जुरैसिक काल का माना गया पूरी तरह तैयार वृक्षीय फॉसिल कहाँ पाया गया? A Pithoragarh, B Chhattisgarh, C Ramgarh, D Bahadurgarh. तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? बी छत्तीसगढ़। छत्तीसगढ़ की राजधानी कहाँ है? कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए। और इधर के मुख्यमंत्री कौन है? प्रेजेंट मुख्यमंत्री कौन है बताइए, वर्तमान में कौन से मुख्यमंत्री हैं? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? भूपेश बघेल। कौन है? भूपेश बघेल। चलिए अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। यज्ञ सूत्र निम्न में से किस वेद में है? बताइए, यज्ञ सूत्र निम्न में से किस वेद में है? A Samaveda, B Rigveda, C Yajurveda, D Atharvaveda. Comment box में जल्दी कमेंट करके बताइए। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा सी यजुर्वेद। अब जिन बच्चों ने इसका जवाब गलत दिया, जिन, जिनका आंसर ये अनफॉर्चुनेटली गलत हो गया, तो इसका सही उत्तर कैसे करना है बताइए। ये ट्रिक्स के साथ मैं सिखा रही हूँ। तो देखिए, यज्ञ, य से क्या होता है? यज्ञ होता है, ठीक। फिर य से क्या होता है? यजुर्वेद होता है अपना, ठीक। तो य से यज्ञ और य से यजुर्वेद, अगली बार से गलत नहीं होगा, तो इसलिए अपना राइट आंसर क्या हो जाएगा? यजुर्वेद। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। निम्नलिखित में से कौन सी जनजातीय सभा सामान्य रूप से जनजातीय सरदार मुखिया के चुनाव में शामिल होती थी? ए समिति, बी सभा, सी गढ़, डी विधाता। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ए समिति। चलिए अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। सिंधु घाटी सभ्यता की लिपि कौन सी है? ए खरोष्ठी, बी अज्ञात, सी ब्राह्मी, डी तमिल। तो इसका देखते हैं मुझे सही जवाब कौन दे पाता है। जवाब देने से पहले मैं बताना चाहूँगी कि सिंधु घाटी सभ्यता की जो लिपि है उसका अभी तक कोई भी अनुमान नहीं है, मतलब पता ही नहीं है कि ये इसकी लिपि क्या है। तो इसका राइट आंसर बताइए क्या हो जाएगा मुझे। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? बी अज्ञात, मतलब इसका कुछ पता ही नहीं है। सिंधु घाटी की सभ्य सिंधु घाटी सभ्यता की लिपि अभी तक कोई भी पता नहीं कर पाया है। चलिए अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। निम्नलिखित वैदिक संहिताओं में से भारतीय संगीत का उद्गम किसमें से खोजा जा सकता है? A Rigveda, B Samaveda, C Yajurveda, D Atharvaveda. तो इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा?
बी सामवेद। और जिनने इसका उत्तर गलत दिया, मतलब इसका उत्तर सही नहीं कर पाए, तो इसका ट्रिक क्या होगा? देखो, स से क्या होता है अपना? संगीत होता है। स से क्या होता है? संगीत होता है। और स से क्या होता है? कौन सा वेद? सामवेद। ठीक है, तो ये ध्यान रखना, चार ही तो वेद होते हैं अपने, ऋग्वेद, सामवेद, यजुर्वेद और अथर्ववेद। तो स से कौन सा वेद हो गया? तो स से संगीत और स से अपना सामवेद। चलिए अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। दसवां प्रश्न, उपनिषद शब्द का शाब्दिक रूप से क्या अर्थ होता है? ए ज्ञान, बी प्रज्ञता, सी पास बैठना, डी सरस्वर सरस्वर पाठ या पठन। तो इसका उत्तर क्या होगा? बहुत सारे बच्चे इन दोनों ऑप्शंस में बहुत ज़्यादा कंफ्यूज होते हैं। एक तो ए ऑप्शन है और एक ये सी ऑप्शन है। तो इसमें से माइंड क्लियर करना है। उपनिषद शब्द का शाब्दिक अर्थ जो होता है वो या तो बच्चे सोचते हैं या तो ज्ञान होता है या तो पास बैठना होता है, तो इन दोनों में कंफ्यूज हो जाते हैं। तो इसका जो सही उत्तर होगा वो कमेंट करके मुझे बताइए। दो तो मैंने वैसे ही आउट कर दिए कि ये तो हो ही नहीं सकता, नहीं ये हो सकता है। अब इन दोनों में से सही क्या होगा बताइए मुझे कमेंट करके। तो इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा? सी, पास बैठना, मतलब गुरु के निकट बैठकर ज्ञान प्राप्त करना। इसका अगर पूरा मीनिंग देखा जाए तो यही होता है, गुरु के निकट बैठकर ज्ञान प्राप्त करना। लेकिन अगर राजस्थान पुलिस कांस्टेबल की जो बच्चे तैयारी कर रहे हैं उनके हिसाब से अगर ये चारों ऑप्शंस आ जाते हैं तो बच्चे ज्ञान टिक नहीं करेंगे। ध्यान रखिएगा, इसका अर्थ क्या होता है? पास बैठना। ठीक है, चलिए अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। सिंधु घाटी सभ्यता का गोदी बाड़ा लोथल कहाँ पर स्थित है? ये मेरा फेवरेट क्वेश्चन है और आपका भी बन जाएगा। A Gujarat, B Punjab, C Pakistan, D Haryana. बताइए इसका सही उत्तर क्या होगा? ये मैंने कल ही इसका डिस्क्राइब किया था, इसका डिस्क्रिप्टिव वे में बताया था आप लोगों को। तो इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा? ए गुजरात, जिसकी राजधानी कहाँ है बताइए जल्दी कमेंट करके मुझे कमेंट बॉक्स में बताइए कि गुजरात की राजधानी कहाँ है। तो कहाँ है? गांधीनगर में। कौन से नगर में? गांधीनगर में। चलिए अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। बारहवां प्रश्न, आर्यन जनजातियों की प्राचीनतम बस्ती कहाँ है बताइए। ए उत्तर प्रदेश में, बी बंगाल में, सी सप्त सिंधु में, डी दिल्ली में। बताइए इसका सही उत्तर क्या होगा, जल्दी बताइए। तो इसका राइट आंसर होगा सी सप्त सिंधु में, जिनमें कौन सी नदियां शामिल है? सप्त सिंधु मतलब क्या होता है? सात नदियां, सात नदियां होती हैं, ठीक। तो सात नदियां शामिल है। तो सात नदियों में कौन कौन सी नदियां हमारी शामिल है? तो पहला लिखिए, जल्दी इसको लिखिए। एक तो गंगा, दूसरा यमुना, ठीक, तीसरा सतलुज, चौथा सरस्वती, ठीक है, फिर पांचवा कौन सी नदी है? परुष्णी। जो बच, जिन बच्चों को आता है वो कमेंट करके मुझे बताएं। फिर इसके बाद मरुदधा, ठीक है, फिर इसके बाद कौन सा हो जाएगा? आर्जिकिया। कौन सी नदी? आर्जिकिया नदी, ठीक है। तो ये ध्यान रखिएगा, इन सातों नदियों का नाम ध्यान रखिएगा। ऐसे क्वेश्चन में पूछ सकते हैं कि सप्त सिंधु में कौन सी नदियां कौन सी नदी शामिल नहीं है, तो उसमें आपको तभी आपको ये प्रश्न का उत्तर आएगा जब आपको सातों नदियों के बारे में पता होगा। तो इसका फिलहाल राइट आंसर क्या हो जाएगा? सी, सप्त सिंधु। चलिए अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। सिंधु अर्थव्यवस्था की ताकत थी ए कृषि, बी व्यापार, सी चाक पर बनाए गए मिट्टी के बर्तन, डी बढ़ईगिरी। तो इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा? ए कृषि। चलिए अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। निम्नलिखित में से किस देश ने भारत से मोहनजोदड़ो से प्रसिद्ध नर्तक कन्या की प्रतिमा वापस देने के लिए कहा है? बताइए, बताइए इसका राइट ऑप्शन क्या होगा? A Bangladesh, B Bhutan, C चीन, डी पाकिस्तान। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? डी पाकिस्तान। और जिन बच्चों को इसकी राजधानी पता है वो जल्दी से मुझे कमेंट करके बताएं पाकिस्तान की राजधानी कहाँ है? तो इस्लामाबाद में। कौन से बाद में? इस्लामाबाद में। चलिए अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। सिंधु घाटी सभ्यता में कालीबंगा निम्नलिखित में से किसके लिए प्रसिद्ध है? अब देखिए ये क्वेश्चन मैंने कल तो कराया था, अब कालीबंगा किससे रिलेटेड है ये बताइए मुझे, जल्दी से कमेंट करके बताइए। जिन्होंने कल का लेक्चर देखा होगा उन्हें इसका जवाब मिल जाएगा। तो ए चट्टान कटौती की वास्तुकला, बी बंदरगाह, सी कपास की खेती, डी मिट्टी के पात्र। इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा बताइए? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा बी बंदरगाह। और इस क्वेश्चन को स्टार मार्क कीजिए, ये क्वेश्चन काफ़ी बार पेपरों में पूछा गया है, तो इस सवाल को कृपया करके गलत ना करें। चलिए, महाभारत का प्रारंभिक नाम क्या था बताइए? A Katha Sarit Sagar, B Jai Samhita, C Rajatarangini, D Bharat Katha. बताइए इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा?
तो इसका राइट आंसर हो जाएगा बी, जय संहिता। किसी भी बच्चे ने इसका सही जवाब नहीं दिया। चलिए अगले सवाल की ओर चलते हैं। निम्नलिखित वैदिक संहिताओं में से भारतीय संगीत का उद्गम किसमें से खोजा जा सकता है? आप देखिए, आप इसी से समझ जाएंगे कि कौन से क्वेश्चन ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अभी मैंने बताया था संगीत के बारे में। संगीत से स से क्या होता है, स से क्या होता है, संगीत होता है अपना, और स से क्या होता है, कौन सा वेद होता है, सामवेद होता है अपना। ठीक है, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, बी सामवेद। क्वेश्चन की धज्जियां उड़ जाएंगी। चलिए अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। जिस मनीषी पंडित ने दक्षिण भारत का आर्थिकरण किया वे कौन थे? A Yajnavalkya, B Vashishtha, C Agastya, D Vishwamitra. तो इसका राइट आंसर हो जाएगा सी अगस्त्य। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। चलिए, सिंधु घाटी का कौन सा एक स्थल पाकिस्तान में स्थित है, बताइए कौन सा होगा इसका आंसर, राइट आंसर बताइए। A Lothal, B Kalibangan, C Alamgirpur, D Harappa. जल्दी से बताइए इसका राइट आंसर। तो देखिए लोथल तो बिल्कुल भी नहीं होगा क्योंकि ये आपको पता ही है कहाँ पर स्थित है, गुजरात में। ठीक है, कालीबंगा भी नहीं होगा क्योंकि राजस्थान में है। सी आलमगीरपुर भी नहीं होगा। फिर राइट आंसर क्या हो जाएगा अपना, डी हो जाएगा। ऐसे भी डिडक्ट करते हैं अपने एमसीक्यू को, अगर हमें नहीं पता है कि इसका राइट आंसर क्या होगा तो उसके ऑप्शंस के बारे में जानो और सही से आंसर टिक कर दो। चलो अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। प्राचीनतम भारतीय सभ्यता का नाम बताइए। ये कल भी मैंने बताया था और आज भी बता रही हूँ। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, सिंधु घाटी सभ्यता। चलिए अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। विषम शब्द ज्ञात कीजिए। ज्ञात कीजिए मतलब विषम शब्द को ज्ञात करना है, पता करना है। तो A Samaveda, B Yajurveda, C Vishnu Purana, D Rigveda. तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, सी विष्णु पुराण। चलिए अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। विशाल स्नानागार, ये क्वेश्चन को स्टार मार्क कीजिए पहले तो, ये क्वेश्चन काफी इंपॉर्टेंट है। ठीक है, तो ये कहाँ पर मिला था बताइए। A Harappa, B Lothal, C Chanhudaro, D Mohenjodaro. ये कहाँ पर है बताइए, कहाँ पर स्थित है? तो ये कहाँ पर स्थित है, मोहनजोदड़ो। इसको किसके नाम से जानते हैं, ग्रेट बाथ। अगर ग्रेट बाथ क्वेश्चन में आ जाए कि ग्रेट बाथ या फिर विशाल स्नानागार, तो दोनों में क्या हो जाएगा, मोहनजोदड़ो राइट आंसर होगा। चलिए अगले क्वेश्चन में चलते हैं।
सिंधु घाटी की सभ्यता के लोग किसकी पूजा करते थे? A Vishnu, B Pashupati, C Indra, D Brahma. इसका सही उत्तर क्या होगा बताइए। सिंधु घाटी की सभ्यता के लोग किसकी पूजा करते थे? ये प्रश्न मैंने कल भी बताया था इसका उत्तर, तो इसका राइट आंसर मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए। बी पशुपति। चलिए अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा एक सिंधु घाटी सभ्यता के खोजकर्ता थे? ये भी मैंने कल बताया था। इस क्वेश्चन को भी स्टार मार्क कीजिए, ये क्वेश्चन काफ़ी बार पेपरों में पूछा गया है। तो चलिए क्या होगा इसका right answer? A Lord Woolley, B Dayaram Sahni, C V S Agarwal, D A L Basham. तो इसका राइट आंसर हो जाएगा बी दयाराम साहनी। बहुत सारे बच्चों ने इसका सही जवाब दिया है। ये होता है लेक्चर सुनने का फायदा। चलिए अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। अब बताइए, ये क्वेश्चन तो लिख के रखिए, ये क्वेश्चन काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, काफ़ी ज़्यादा परीक्षाओं में ये पूछा गया है। तो इसका सही उत्तर कौन देगा देखते हैं। निम्नलिखित का मेल कीजिए, बहुत अच्छे से मेल करना, सही उत्तर करके आना है। ए मोहनजोदड़ो, बी हड़प्पा का क्या होगा, सी कालीबंगन, डी लोथल। तो इसका किससे मैच होगा बताइए। अब देखिए, जिन बच्चों ने इस लेक्चर को भी अभी शुरू से ध्यान से सुना होगा उनको ये आंसर का पता लग गया होगा। कैसे? देखिए, मोहनजोदड़ो, अभी कुछ देर पहले, कुछ मिनट्स पहले मैंने बताया कि मोहनजोदड़ो में क्या मिला था, विशाल स्नानागार, जिसको और क्या कहते हैं, ग्रेट बाथ। तो ए का कौन सा कौन सा ऑप्शन मैच कर रहा है? फोर। ठीक है, अब ऑप्शन के ऊपर नज़र फेरिए एक बार, पहले एक मैच कीजिए, फिर तुरंत अगर आपको पहले का आंसर पता है कि ये है तो बस उसी में से मैच कीजिए क्वेश्चन को। अगर जिस क्वेश्चन में एक का फोर नहीं मिल रहा है तो उस क्वेश्चन को वैसे ही रिजेक्ट कर दें, मतलब कि बी सी डी तो वैसे ही रिजेक्ट हो गए। तो कौन सा ऑप्शन बचा हमारा? ए। तो मोहनजोदड़ो का ग्रेट बात। अब देखिए एक ही आंसर पता होने से हमने इसका राइट आंसर पता कर लिया। चलिए अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। उपनिषद क्या है बताइए, उपनिषद क्या है? ए महाकाव्य, बी कथा संग्रह, सी हिंदू दर्शन का स्रोत, डी कानून की पुस्तकें। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? सी हिंदू दर्शन का स्रोत। चलिए अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। कौन सा वेद धार्मिक अनुष्ठानों से संबंध रखता है? धार्मिक मतलब जिसमें खूब ज्यादा यज्ञ हवन ये सब होता है, यज्ञ हवन धार्मिक से यही मतलब हो गया, ठीक है। तो कौन से वेद में ये होता है तो बताइए। A Rigveda, B Yajurveda, C Samaveda, D Atharvaveda. तो कौन सा वेद था? य से क्या होता है अपना यज्ञ होता है, और य से क्या होता है अपना यजुर्वेद होता है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? बी। चलिए अगले प्रश्न की ओर चलते हैं।
निम्नलिखित में से किस वेद में जादू चमत्कार तथा मंत्र दिया गया है? बताइए। A Rigveda, B Samaveda, Yajurveda, D Atharvaveda. इसका सही उत्तर बताइए। जिसमें जादू टोना होता है, जो गांव में आजकल जादू टोना होता है, अंधविश्वास उसकी वजह से उत्पन्न होता है लोगों में, ठीक है, तो वो कौन से वेद में दिया गया है? तो बताइए। डी होगा इसका राइट ऑप्शन, ठीक है। जिन बच्चों ने इसका डी ऑप्शन किया है वो सही है। चलिए अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। सिंधु घाटी सभ्यता में बृहस्थ स्नानागार या विशाल स्नानागार निम्नलिखित में से किस नगर में पाया गया है? A Lothal, B Mohenjodaro, C Mitathal, D Kalibangan. तो इसका सही उत्तर क्या होगा बताइए। अब जो बच्चे इसका राइट आंसर देंगे वो सही ढंग से पढ़ाई कर रहे हैं, नहीं तो नहीं कर रहे हैं। बताइए इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा, बताइए बताइए। तो इसका राइट आंसर क्या होगा? मोहनजोदड़ो। चलिए अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। सिंधु घाटी सभ्यता में धौलावीर निम्नलिखित में से किसके लिए प्रसिद्ध है? बताइए। धौलावीर, ए चट्टान से निर्मित स्थापत्य, बी बंदरगाह, सी जल संरक्षण जल संरक्षण, डी मिट्टी के पात्र। एक बात बताएं, यहाँ पे पानी का बचाव ज़्यादा किया जाता था, तो इससे कौन सा ऑप्शन मिलता जुलता है? सी जल संरक्षण। तो इसका राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा? जल संरक्षण। चलिए अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। इकतीसवां प्रश्न, ऋग्वेद में सबसे प्रमुख देवता कौन है? बताइए। इसका जवाब मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए कि क्या होगा। बहुत सारे बच्चे इस ऑप्शन में कंफ्यूज होंगे, ऑप्शंस को देख के ही बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं, घबरा जाते हैं, उनको लगता है कि ये होगा, पशुपति होगा, विष्णु होगा, अग्नि होगा कि इंद्र होगा। तो देखिए इसमें सही ऑप्शन क्या होगा अपना? इंद्र। बच्चे इन दोनों में खासकर इंद्र और अग्नि में ज़्यादा कंफ्यूज होते हैं, वो क्वेश्चन को ढंग से नहीं पढ़ते कि इसमें पूछा क्या है। ऋग्वेद में अगर सिर्फ प्रमुख देवता की बात करते ना, तो सिर्फ प्रमुख में अग्नि होता, ठीक है, लेकिन अगर क्वेश्चन में सबसे प्रमुख की बात की है, ऋग्वेद में सबसे प्रमुख देवता कौन है, तो इसका राइट ऑप्शन क्या होगा? इंद्र होगा। और इंद्र को ही क्या माना जाता है? देवताओं का राजा। किसका राजा? देवताओं का राजा। किसका राजा? देवताओं का राजा भी इंद्र को भी इंद्र को ही कहा गया है, ठीक है। चलिए अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं।
गौतम बुद्ध ने महापरिनिर्वाण कहाँ लिया था? A Patna, B Kushinagar, C Varanasi, C D Sarnath. बताइए इसका सही उत्तर क्या होगा? ये हमारा बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको भी स्टार मार्क कीजिए। ठीक है, तो बताइए कहाँ पर लिया था? तो इसका राइट ऑप्शन क्या होगा? कुशीनगर, बी। ठीक है, चलिए आज का, आज के सवाल यहीं पर ख़त्म होते हैं। आशा है कि आप सभी को ये लेक्चर ज़्यादा पसंद आया होगा। अच्छा लगे तो चैनल को लाइक सब्सक्राइब ज़रूर करें ताकि इसी प्रकार की रेगुलर क्लासेस वो भी ट्रिक्स के साथ साथ आप सभी को सिखाई जाएं। चलिए धन्यवाद।